Hello friends, mast magar reviews में आपका स्वागत है। तो पिछले वीडियो में हमने बात की थी अपनी इस नई चमचमाती हुई MacBook एयर का। Thank you so much for showing love on that video. आज हम बात करेंगे MacBook एयर लेने के बाद कौन सी दो चीज़ें हैं जो कि आपको लेनी ही लेनी पड़ती हैं। तो पहली चीज़ जो है वो तो बड़ी क्लियर सी है, MacBook एयर वैसे तो कमाल की मशीन है हर तरीके से। MacBook Pro पे भी जाने की ज़रूरत नहीं है अगर आप एक नॉर्मल यूज़र हैं तो। जैसा मैंने पिछले वीडियो में बताया था, एक बड़ी मेजर सी प्रॉब्लम है as compare to normal Windows laptop, वो ये कि इसमें पोर्ट नहीं आते हैं बॉस। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर दो U S B C port लगा दिए हैं बस खाली। यहाँ पर इस साइड अगर आप देखें तो खाली यहाँ पर जो है एयर अपना ईयरफोन के लिए जैक लगाया हुआ है। पता नहीं टिम कुक कुक जी को क्या हो जाता अगर इसमें यहाँ पर यूएसबी ए पोर्ट भी लगा देते। अब बताइए अगर आपको ये पेन ड्राइव लगानी है तो आप कैसे लगाएंगे? तो वो कहते हैं कि आइए जी हमसे खरीदिए। उनका जो एक पोर्ट आता है जिससे कि आप यूएसबी को कनेक्ट कर सकते हैं, वो आता है एप्पल का करीब करीब एनीवेयर बिटवीन साढ़े तीन से पाँच हज़ार रुपये के बीच में। लेकिन अपने पास इंडियंस है, अपने पास जुगाड़ है, तो जुगाड़ बड़ी सिंपल सी है। ये जो है Dyazo का एक छोटा सा अडेप्टर आता है U S B C to U S B A, इसको यहाँ लगा दीजिए आप, ठीक है जी, इसको लगा दीजिए। इसके बाद आप चाहे इसमें जो लगाइए, चाहे तो आप इसमें अपनी पेन ड्राइव लगाइए, बड़े आराम से आप इसमें पेन ड्राइव लगा सकते हैं, ठीक है जी। ये पेन ड्राइव लग गई इसमें, ओके। उसके बाद अगर आपको इसमें से फॉर एग्जांपल हार्ड डिस्क लगानी है तो ये मेरी हार्ड डिस्क है, इसको आप लेके इसमें लगाइए और इसको आप लगा दीजिए वापस अपने MacBook में, काम हो गया। अब इस जो अपना जो कनेक्टर है ना, इसका ना कॉम्पैक्ट होना भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। फॉर एग्जांपल आप इसमें से डेटा ट्रांसफ़र कर रहे हैं तो पैरेलली साथ में थोड़ी सी जगह होनी चाहिए जिससे कि आप इसको पैरेलली चार्ज भी कर सकें। दोनों चीज़ें साथ साथ चलनी बहुत ज़्यादा ज़रूरी हैं। तो ये तो हो गई पहली चीज़, ये कनेक्टर है, ज़्यादा महंगा कनेक्टर नहीं है, बहुत सस्ता कनेक्टर भी नहीं है, एनीवेयर बिटवीन दो सौ से ढाई सौ रुपये के बीच में आ जाता है। मैं लिंक इसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, वहां से जाके इसको परचेज कर सकते हैं। काफ़ी गुड क्वालिटी का है, डेटा ट्रांसफ़र काफ़ी फास्ट होता है, तो लिंक से आप देख लीजिएगा लेटेस्ट प्राइस इस समय इसका क्या चल रहा है। तो ये तो बात हो गई बस कनेक्टर की। दूसरी चीज़, <clears throat> महंगी मशीन है, इसका थोड़ा सा प्रोटेक्शन ज़रूरी है, तो इसके लिए मैंने मंगाया है ये एयर केस, ये कवर मंगाया है। पहली बार मैं इसका अनबॉक्सिंग आप ही लोगों के सामने करने जा रहा हूँ। अनबॉक्सिंग तो नहीं कहेंगे, अनरैप कहेंगे। एयर केस का है, काफ़ी गुड क्वालिटी का है, reviews काफ़ी अच्छे हैं और इस पर एम आर पी तो नौ सौ निन्यानवे रुपये लिखा हुआ है। मेरे को ये करीब साढ़े तीन सौ रुपये का पड़ा है अमेज़ॉन सेल में।
बाकी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, वहाँ से जाके आप इसको खरीद सकते हैं या फिर लेटेस्ट प्राइस चेक कर सकते हैं। कंट्री ऑफ ओरिजिन इसका हांगकांग दिखा रहा है, मेड इन चाइना तो नहीं है, हांगकांग है। आ, अगर बात करें प्रोडक्ट क्वालिटी की, काफ़ी अच्छी सी प्रोडक्ट क्वालिटी है। आ, देख के फीलिंग आ रही है ये वाटर प्रूफ है। यहाँ पर मेज़ वाला यहाँ पर आउटर सरफेस से थोड़ा सा प्रोटेक्शन मिलेगा। राउंड है यहाँ से साइड से, एयर केस की यहाँ पे ब्रांडिंग है, काफ़ी डिसेंट इनफ है। जिप देखते हैं, यहाँ भी एयर केस लिखा हुआ है। जिप ठीक है, अच्छी है, काफ़ी सॉफ्ट इसकी जिप है। अंदर भी कुशनिंग है। इसमें मैंने देखा था, इसमें इन्होंने मेंशन किया है कि इसके अंदर दो लेयर और हैं। एक तो आउटर लेयर है which is a waterproof layer, water resistant layer not waterproof, और अंदर वाली कुशन है उसके अंदर एक इन्होंने वाटर रेजिस्टेंट लेयर और लगाई है। और ये thirteen point three inches laptop के लिए एकदम परफेक्ट है। अगर आप देखें इसको तो इसके अंदर अगर रखें इसको मेरी MacBook को और बंद करते हैं तो परफेक्टली फिट हो गई है। थोड़ा सा हल्का सा स्पेस साइड में बाकी है which is a comfortable space, otherwise बिल्कुल एकदम परफेक्ट है। आ, मेरे को तो इसका लुक एंड फील अच्छा लग रहा है। इतनी महंगी MacBook एयर को रखने के लिए sleeve की ज़रूरत है, आप खुले में तो ऐसे पटक नहीं सकते इसको, तो इसको आप इसमें रख सकते हैं। थोड़ा सा आपको सपोर्ट भी मिल रहा है अच्छे से, ऐसा नहीं है मजबूती के साथ आप मारेंगे तो तो टूट ही जाएगा, बट अदरवाइज़ इसमें काफ़ी अच्छा कुशनिंग मिल रहा है। मेरे हिसाब से काफ़ी अच्छा प्रोडक्ट है, आप इसे ले सकते हैं। इतनी महंगी MacBook एयर के बाद बहुत ज़्यादा केस पे पैसा लगाने का मतलब नहीं है। This is quite decent enough case. Link description box में अगर आप खरीदना चाहें वहाँ जाकर खरीद सकते हैं इसको भी और इसको भी। इन दोनों चीज़ों खरीदने के बाद आपकी MacBook एयर की शॉपिंग कंप्लीट हो जाती है। इसके अलावा और कुछ भी नहीं चाहिए आपको। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करिएगा और चैनल के सपोर्ट के लिए प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you so much, God bless you.